हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल एस्पायरेंट्स यूपीएससी IAS में। तो मैं आज आपको द हिंदू का शॉर्ट नोट बताने वाली हूँ 6 मार्च 2022 का। चलिए शुरू करते हैं। ये जो फर्स्ट पेज पे था F A T F retains Pak on its terror funding grey list, तो इसमें क्या लिखना है आपको, बस इसमें इतना लिखना है कि F A T F retains Pak on its terror funding grey list की अभी भी ग्रे लिस्ट में ही है पाकिस्तान। और पेरिस बेस्ड जो एफ ए टी एफ है उसने 2018 से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा हुआ है, ठीक है। और पाकिस्तान ने कंप्लीट कर लिया है 26 आउट ऑफ 27 एक्शंस आइटम तो 2018 के एक्शन प्लान जो एफ ए टी एफ का था, सेवन एक्शन आइटम्स, ठीक है, कंप्लीट उसमें है ये शामिल, ठीक है। तो इतना है। और इसमें क्या है, watch dog Asia Pacific group on money laundering के मामले में भी है। तो मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग जो है उसके लिए पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा गया था और अभी भी वो ग्रे लिस्ट में ही है। इतना मेंशन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। और देखते हैं आगे टर्टल से रिलेटेड जो न्यूज़ है, ठीक है, उसमें देखते हैं क्या नोट करना है। इसमें आपको ये लिख लेना है कि जीपीएस फिटेड जो टर्टल है वो क्या हुआ कि बॉर्डर क्रॉस करके बांग्लादेश में पहुंच गए, इतना मेंशन कर लीजिए। इसमें ये भी लिख लीजिए कि तीन दस में से तीन जो टर्टल है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड जो है बता गुरबास की स्पेसीज वहाँ पे ट्रेवल करके हंड्रेड किलोमीटर अभी बांग्लादेश में चले गए हैं। और जो रिलीज साइट है वो इंडियन सुंदरबन है, ठीक है, जो टाइगर रिजर्व भी है। और एट प्रेजेंट जो एनिमल है उनको फैसिलिटी दी गई है खुलना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में। और सेम उसी में ये भी लिखना मतलब मेंशन करना ज़रूरी है जिससे एग्जाम के टाइम पे याद रहे कि 2008 में क्या हुआ, जॉइंट एक्सप्लोरेशन हुआ था स्वैम्प और मैंग्रोव के लिए, टाइडल जो क्रीक बनाई थी टीएसए और सुंदरबन टाइगर रिजर्व। और ये लोकेट कहाँ किया गया था, cohort of cohort of eight male और वन जो, जो जुवेनाइल थे, ठीक है। और ये कहाँ पे, ये था सजने खली इंटरप्रिटेशन सेंटर। और चौदह साल में क्या हुआ, कंजर्वेशन ब्रीडिंग और स्पीसीज जो क्रिटिकली इंडेंजर्ड थी वो इंटर जो आई यू सी एन के रेड लिस्ट में शामिल हैं। और success with almost twelve adult and close to three seventy juvenile हैं स्पीसीज के। तो इसमें इतना लिखना था। आगे देखते हैं। इसमें जो ये वाला I A F decide to postpone ex Vayu Shakti twenty twenty two, तो इससे रिलेटेड क्या लिखना है, इसमें ये लिख दो कि आई ए एफ ने आई ए एफ ने डिसाइड किया पोस्टपोन करने के लिए एक्स वायु शक्ति 2022 को। शेड्यूल्ड जो है वो पोखरन रेंज राजस्थान में होने वाला था सात मार्च को। और ये जो है ये इसमें क्या है, रशिया का S U thirty M K I और MiG twenty nine U P G fighter भी शामिल रहेगा।
और इसी में ये भी मेंशन करना है कि लेटेस्ट इंडक्शन फ्रॉम फ्रांस और Rafale Mirage two thousand and U S origin C one thirty and C seventeen A H C sixty four E Apache और अटैक हेलीकॉप्टर और C H forty seven F Chinook और लाइट हेलीकॉप्टर और लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर, ठीक है। ये जो है कैपेबिलिटीज़ एज वायु शक्ति में दर्शाने वाली हैं अपनी कैपेबिलिटीज़, तो इतना मेंशन करना ज़रूरी है। नेक्स्ट देखते हैं। ये जो यहाँ पे है कि नेवल एक्सरसाइज में मिलान कंक्लूड इन विशाखापट्टनम, उससे रिलेटेड क्या शॉर्ट नोट में लिखना है ये बताती हूँ आपको। इसमें ये लिखना है कि नेवल एक्सरसाइज जो मिलान वो कंक्लूड हुआ विशाखापट्टनम में। इसमें क्या हुआ, ये seas phase of eleventh edition है, छब्बीस शिप शामिल थी, वन सबमरीन थी, ट्वेंटी वन एयरक्राफ्ट था और ये ऑल ओवर फोर्टी कंट्रीज थी। Russia, Iran, Israel, Saudi and others participate किए विदाउट शिप। और France, Myanmar, South Korea, Vietnam और अदर कम इन्होंने ड्रिल भी कंप्लीट की। और ये जो क्लोजिंग सेरेमनी है वो संजय भल्ला जो है flag officer commanding eastern fleet उन्होंने करा। और starting with the participation of four country, अब ये जान लो कि कब ये स्टार्ट हुआ था जो ये मिलान जो ये चल रहे हैं जिसके बारे अभी हुआ है जो, ठीक है। तो ये देख लो ये स्टार्ट हुआ था 1995 में और पार्टिसिपेट उस समय किया था चार कंट्री ने, वो थे इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका, थाईलैंड, ठीक है। और ये अर्लियर इसके पहले हेल्ड होता था पोर्ट ब्लेयर पोर्ट ब्लेयर में और शिफ्ट कर दिया गया है विशाखापट्टनम में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। इसमें ये देखो Deepak Dhar, John H Hopfield chosen to Boltzmann medal, उसके लिए क्या आपको नोट डाउन करने की ज़रूरत है, क्या पूछ सकता है एग्जाम में। उसमें यह है कि दीपक धर जो है वो फिजिस्ट ठीक है हैं, उनको बोल्ट्जमैन मेडल अनाउंस किया गया, उनको मिलेगा। और ये जो है वो सेलेक्टेड हुए स्टैटिस्टिकल फिजिक्स के लिए और ये फर्स्ट इंडियन है जिन्होंने ये अवार्ड विन किया है, ठीक है। नोबल लॉरिएट के साथ K G Wilson being first recipient. First recipient भी पूछ सकता है कौन थे, तो के, थे के जी विल्सन, ठीक है। और ये इनिशिएट हुआ था 1975 में। और ये जो है दीपक धर वो प्लेटफॉर्म शेयर करेंगे American scientist John J Hopfield के साथ, ठीक है। और वो जो हैं वो अपने invention of association neural network के लिए जाने जाते हैं। जो ये वाला है कि why do Indians go abroad for medical study, इसके पहले वाले में मैंने आपको बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करा हुआ है द हिंदू के एनालिसिस में। अब इसमें आपको बस इतना मेंशन करना है क्योंकि अभी कोई डेटा या स्कीम या उससे रिलेटेड कुछ होता है तो मेंशन करना होता है। इसमें बस आपको ये मेंशन करना है फ्रॉम 2003 सेंटर्स प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना, उसमें था कि working of government facility for quality medical education in the country. तो उसमें quality medical quality medical education की बात करी गई थी इस स्कीम के तहत जो 2003 में बात करी गई थी। तो अब के लिए इतना ही, ठीक है। नेक्स्ट मिलते हैं नए वीडियो के साथ। लाइक करें, ठीक है, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you.